नमस्कार मित्रों, पुने हाजिर हैं आप एके लोग पर ये चैनल ओमेस्टों वास्तों में दोस्तों, घड़ी, क्लॉक, हर घर की मुख्य वस्तु है बड़ी-बड़ी अकरशक रूप से पुराने जबाने में घड़ियां देखी होंगी और जड़तर जो पुराने घर हैं, रहीस घर, पुराने धनी लोगों के पास आपने बड़ी घड़ी देखी होगी और जिसके नीचे एक पेंडलम होता है, ऐसे मूव करता है, सुईयों के साथ, सुईयों के द्वारा एक एक गंटे में और continue चलता रहता है और एक गंटे बाद उसके अंदर धवनी आती है, यह बताने के लिए कि एक गंटा हो गया, दो गंटे हो गया, इस तरहे का यह घड़ी जो है, पेंडलम वाली बहुत ही positive energy है, देती है, तरक्य के रास्ते खुलती है, तो अगर कभी घर में आपके पास साधन भी हैं, तो पेंडलम की घड़ी लिए, आज कल बहुत सुंदर सुंदर घड़ियां आती हैं, हर एक गंटे के बाद वो आपको बताती है, एक घंटे के अंदर, एक, दो घंटे के अंदर, दो बार उसके अंदर आवा जाएगी, इस तरह से चार घंटे में, चार बार आएगी, तो कई बार आप बहार बैठे हैं, कहीं बैठे हैं, तो वो भी आपके अनुरूप आपको बता देगी, बिना गड़ी को देखे वे, क कितना समय होगा है, चार बजे हैं, पांच बजे हैं, और धवनी भी बड़ी आकर्शक होती है, तो ये बड़ी उत्तम चीज है, उर्जा की एक बैलेंसिंग चीज है, उर्जा का बैलेंस करती है, उर्जा का बैलेंस करती है, गुमाती रहती है, एक ही दिशा में, एक ही स्टा वो गतिमान है, वो आपके जीवन में नया पन लाएगा, नया शरोत्र ला रहा है, नई दिशाएं ला रहा है, नई चौब ला रहा है, काम का वो प्रतीक है, हल्चल का प्रतीक है, कंटिनियूटी का प्रतीक है, निरंतर्ता का प्रतीक है, समय की धारा के अनुरूप, अगर धन की कोई समस्या नहीं है तो पेंडिलूम की खड़ी लीजिए आपके घर में शूपता बढ़ेगी मांगलिक कारों में रुकाफटें दूर हो जाएंगी धन की कभी कभी नहीं रहेगी और इसके एक और खासियत भी होती है कि ये रात के अंदेरे में भी आपको डिस् भी इसके सेल खतम हो जाएं तो रुकावट के बाद इसको मत रखेगा ये चलती रहने चाहिए खराब हो जाए तो हटा दीजेगा अन्यथा इसकी जो सुन्दर धवनी है वो आपको और आपके बच्चों को परिबार के सदस्यों को जीवन में आगे बढ़ने की तरंगे द आता हूं और आप को एक निवेधन जरूर करेंगे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे फिर भी कोई जानने की इच्छा है जिग्यासा है जैन्वन होनी चाहिए तो मेरा वाटसेप नंबर है आप वाटसेप कर सकते हैं एक प्रशिन का निशोन को उतर देता हूं